कैबिनिट उपसमिती की बैठक की अध्यक्षता करेंगे सी एम शिंदे covered the charges को लेकर होगी अहम चर्चा एनाई नागपुर महरास्च्ट्र के मुख्य मंत्री एखनाज शिंदे सुम्वार को मराथा औरक्षन पर कैबिनिट उप समीती की पैठक की अध्यक्षता करने वाले हैं मराथा आरक्षन और सुविधाओं के लिए गठत कैबिनेट सब कमीटी की पैठक आज शाम को आयूजत की जाएगी महराश्टर में शिवबा संगठन के संस्था पकारेकरता मनोज जारंगे पाटिल के नेतरत्व में मराथा समुदाय द्वारा विरूद प्रदर्शन किया जा रहा है इस अभी OBC श्रेणी के तहट सरकारी नौकरियों और शिक्षा में आरक्षन की मांग कर रहे हैं मराथा आरक्षन पर निर्णा लेने के लिए सरकार द्वारा 24 दिसंबर की समय सीमा निर्धारित करने के बाद जारंगे पाटिल ने तीन नवंबर को दूसरे चरण में अपनी अनिश्चित कालीन हर्टाल वापिस ली थी भोखरताल के बाद तेज हुआ आंदोलन 25 अक्टूबर को जारंगे के आनिश्चित कालीन भोखरताल पर बैठने के बाद मराठा समुदाय के अंदोलन ने गती पकड़ी आंदोलन में हिंसा आत्मात्याएं और आरक्षन के समर्थन में विधायकों के इस्तिफे भी हो गए महराश्च्र में कुन्भी प्रमान पत्र जारी करने की प्रकरिया शुड़ू हो चकी है मालूम हो कि कुन्भी समुदाय हो भी सी श्रेणी में आरक्षन के लिए पात रहे अगले आंदोलन की दी चित तावनी इससे पहले रविवार को कोटा कारेकरता पाटिल ने मराठा आरक्षन पर एकनाच शिंदे के नेतरत ववाली महयूती सरकार को 24 दिसंबर के बाद का समय देने से इंकार कर दिया था उन्होंने कहा हम 24 दिसंबर 2023 के बाद एक घंटा भी नहीं देंगे तब तक मराठो को आरक्षन सुनिश्चित करें अगले आंदोलन में 3 करोड से अधिक लोग होंगे उन्होंने कहा कि 23 दिसंबर को उने वाली बैठत में अगले विरोध आंदोलन की दिशा की घोशना की जाएगी जारंगे ने बताया कि राज्य सरकार ने आरक्षन के लिए विरोध प्रदर्शन में भाग लेने वाले मराठों के खिलाफ मामले वापिस नहीं लिये है जारंगे से मांगा अतिरिक्त समय इस पहले शनिवार को ग्रामीर विकास मंत्री गरीश महाजन और रोजगार गारंटी योजना मंत्री संदीपन भुमारे ने जारंगे से मुलकात की इस दोरान जारंगे को बताया गया कि सरकार ने अब तक क्या किया है और साथ ही समय सीमा बढ़ाने की मांग भी की MSBCC के नए अध्यक्ष नियोग महराश्र राज्य पिछला वर्ग आयोग MSBCC के अध्यक्ष नियाय मूर्ती सेवा निर्वित आनंद निर्गुडे ने इस महीने की शुरुआत में राज्य सरकार को अपना इस्तफ़ा सौब दिया इसके बार राज्य सरकार ने मराथा कोटा को नजर अंदास करते हुए Bombay High Court नियाएधीर सुनील शुकर को आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया है इन्होंने पिछले महीने जारंगे को अपनी भूखरताल खत्म करने के लिए मनाने में मध्यस्त की महत्वपूर्ण भूमी का निभाई थी